Hello students, good morning. Welcome to MCPS online classes. बेटा आज हम पढ़ेंगे चैप्टर वन, हम पंछी उन्मुक्त गगन के। हम पंछी उन्मुक्त गगन के पिंजर बद न गा पाएंगे, कनक तीलियों से टकराकर पुलकित पंख टूट जाएंगे। अब बेटा इसमें देखो पंछी कह रहे हैं कि हम कैद में रह के नहीं जी सकते, हम गगन में उड़ना चाहते हैं। गगन यानी आसमान में उड़ना चाहते हैं। उन्मुक्त का मतलब होता है कि मुक्त होके, यानी कैद में नहीं रह सकते और आकाश में घूमना चाहते हैं। पिंजर बद ना गा पाएंगे यानी पिंजरे में बंद कर देते हैं ना पक्षियों को, तो कह रहे हैं हम पिंजरे में गा नहीं पाएंगे। कनक तीलियों से टकराकर यानी सोने की तीलियों का भी पिंजरा होना तो भी हम उसमें नहीं रह सकते, ऐसा लगता है हमारे पंख किसी ने तोड़ दिए हैं। हम बहता जल पीने वाले मर जाएंगे भूखे प्यासे, कहीं भली है कटुक निबोरी कनक कटोरी की मै की मैदे से। पंछी कह रहे हैं कि हम बहता जल ही पी सकते हैं, जैसे नदियों का पानी होता है ना, बहता हुआ जल होता है ना, वो ही हम पी सकते हैं। अगर हम हमें आप ऐसे बंदी बना के पानी या कुछ दोगे तो हम भूखे प्यासे मर जाएंगे, मगर हम नहीं रह सकते। अगर आप आप हमें सोने की कटोरी में भी मैदा दोगे ना तो वो हमें अच्छा नहीं लगेगा, बल्कि कड़वी निबोरी होती है ना, वो भी हम खा के संतुष्ट हो जाएंगे। स्वर्ण श्रृंखला के बंधन में अपनी गति उड़ान सब भूले, बस सपनों में देख रहे हैं तरु की फुनगी पर के झूले। अब पंछी कह रहे हैं कि हमें सोने की श्रृंखला से कोई मतलब नहीं है, हम तो ऊपर खुले आसमान में तेज़ गति से घूमना चाहते हैं और फागुन के महीने में जो झूले डलते हैं ना पेड़ों पे, उसको देखना चाहते हैं और उसमें झूलना चाहते हैं। ऐसे थे अरमान की लड़ते नीले नभ की सीमा पाने, लाल किरण सी चोंच खोल चुगते तारक अनार के दाने। अब यह पंछी कह रहे हैं कि हम नीले नीले आकाश में घूमना चाहते हैं, लाल किरणों को देखना चाहते हैं और चोंच खोलकर अनार के दाने खाना चाहते हैं। होती सीमाहीन क्षितिज से इन पंखों की होड़ा होड़ी, या तो क्षितिज मिलन बन जाता या तन तंती सांसों की डोरी। अब ये कह रहे हैं या तो हम क्षितिज के पूरे मतलब बहुत ऊंचाई पे आकाश में खूब पंख उड़ा उड़ा के घूमना चाहते हैं और अगर हमें अगर ऐसा नहीं करने दोगे तो हमारी सांसों की डोरी तन जाएगी मतलब मतलब हम मर जाएँगे मगर हम बंदी नहीं रह सकते। नीड ना दो चाहे टहनी का आश्रय छिन बिन कर डालो। अभी के चाहे हमें घोंसला मत बनाने दो, चाहे टहनी मत मत दो पेड़ की, आश्रय छीन लो हमारा, लेकिन हमारे पंख मत छीनो। लेकिन पंख दिए हैं तो आकुल उड़ान में विघ्न न डालो। मतलब ये कह रहे हैं कि अगर हमें भगवान ने पंख दिए हैं, अल्लाह ने पंख दिए हैं तो उन्हें हमसे मत छीनो, हमें खुले आसमान में उड़ने दो। हम बंदी बनकर नहीं जी सकते, हम खुले आसमान में आज़ादी से जीना चाहते हैं, हमें आज़ादी से जीने दो। ये थी बेटा आज हम, आज की हमारी कविता। ये लिखी है शिव मंगल सिंह सुमन जी ने। आई होप आपको समझ में आ गई होगी ये कविता। Thank you very much.